नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Sarkari Pariksha के इस daily current affairs वाले सीरीज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम हाल ही में हुए current affairs से रिलेटेड टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि आपके एग्जाम के लिए current affairs का पार्ट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और उससे डायरेक्ट सवाल बनते हैं, और हम इस वीडियो में कुछ वैसे ही इंपॉर्टेंट current affairs को डेली आपके साथ डिस्कस करते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और इन सारी current affairs को हम एक डिटेल के रूप में डिस्कस करते हैं ताकि आपके उस current affairs से रिलेटेड अगर स्टैटिक इंफॉर्मेशन हो तो उसकी भी जानकारी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, बिना देर किए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और सबसे जरूरी बात यह है कि सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि हमारी जो भी अगली वीडियो की अगर यहाँ पे अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारे कौन-कौन से ऐसे current affairs पे आज हम चर्चा करने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो सबसे पहला current affairs से न्यूज ये है कि इगा स्विटेक ने यूएस ओपन 2022 का खिताब जीत लिया है। अब जानने की जरूरत इसमें क्या है कि ये जो खिलाड़ी है इन्होंने किस श्रेणी में इस चैंपियनशिप का खिताब जीता है और इन्होंने किसको हरा कर ये खिताब जीता है। तो अगर हम देख ले तो ईगा स्विटेक ने ये जो यूएस ओपन 2022 में वोमेन्स सिंगल्स का टाइटल अपने नाम किया है, यानी ये जो इन्होंने जिस श्रेणी में ये खिताब जीता है वो है वोमेन्स सिंगल्स, यानी कि महिला एकल जो है श्रेणी में इन्होंने इस खिताब को जीता है। और इन्होंने जिस खिलाड़ी को हरा कर ये खिताब जीता है उनका नाम है ओन्स जैबुअर और ये ट्यूनीशिया की एक खिलाड़ी है। तो दोस्तों, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहे हैं कि यूएस ओपन 2022 की महिला एकल जो है श्रेणी की बात की जा रही है। और आप यूएस ओपन 2022 के बारे में अगर आपने इससे पहले सुन रखा होगा तो ये एक ग्रैंड स्लैम टाइटल है और ग्रैंड स्लैम जो टेनिस के हैं वो चार आयोजित किए जाते हैं हर एक अलग-अलग मंथ में। तो आपको ये जानने की जरूरत है कि इस चार ग्रैंड स्लैम के नाम क्या है और इनका जो आयोजन किया जाता है वो अलग-अलग कोर्ट पर भी किया जाता है, तो उसके बारे में भी आपको जानकारी जरूरी है। तो इसके लिए आपको सारी की सारी जानकारी कहां से मिल जाएगी? Sarkari Pariksha वेबसाइट से आपको इस सारी ग्रैंड स्लैम की जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। हमने अपडेट आपके लिए कर दिया है। आप Sarkari Pariksha डॉट कॉम पे जाए और वहां पे आप देखें, वहां पे सामान्य ज्ञान का पेज है, आप उस पेज में जाएंगे तो आपको टेनिस के ग्रैंड स्लैम से रिलेटेड टाइटल वहां पे और इनके विजेता और रनर के सारे वहां इंफॉर्मेशन दिए हुए हैं। और ये जो टेनिस का ग्रैंड स्लैम है ये टेनिस का लास्ट ग्रैंड स्लैम टाइटल होता है यूएस ओपन 2022। लेकिन बाकी जो ग्रैंड स्लैम है उनके परिणाम आ चुके हैं और उनसे हर एक इंफॉर्मेशन मैंने इस साइट पे आपके लिए दे दिया है, तो आप उस साइट को भी जरूर विजिट करें। अब हम अगर बात करते हैं यहाँ पे, तो महिला एकल श्रेणी में जिन्होंने खिताब जीता उनका नाम है इगा स्वेतेक, अभी मैंने बताया। और ये जो है एक पोलिश वोमेन खिलाड़ी है और ये इस खिताब को जीतने वाली पहली पोलिश वोमेन खिलाड़ी भी बन गई है, यानी इन्होंने एक नया रिकॉर्ड भी कर, कायम कर दिया है। और अगर इनके करियर का ग्रैंड स्लैम टाइटल देखें तो ये इनके करियर का 10वां ग्रैंड स्लैम टाइटल है। और इनके अगर हम इस साल के परफॉर्मेंस की बात कर ले तो इस साल इन्होंने जो ग्रैंड स्लैम का टाइटल जीता है वो टोटल 2 टाइटल इन्होंने अपने नाम किया है। अब आपको ये जानने की जरूरत होगी कि इन्होंने कौन सा पहला टाइटल अपने नाम किया है, तो उसके लिए आपको Sarkari Pariksha पे विजिट करना होगा। अब इस ग्रैंड स्लैम में और भी, जैसे मैंने बताया कि अलग-अलग कैटेगरीज में जो है टूर्नामेंट आयोजन किए गए हैं, उसमें अलग-अलग विनर रहे हैं, रनर रहे हैं। तो एक है यहाँ पे और टाइटल की हम यहाँ पे चर्चा कर ले रहे हैं, मिक्स्ड डबल्स। तो इस मिक्स्ड डबल्स के जो विजेता रहे हैं वो स्टॉर्म सैंडर्स और जॉन पियर्स रहे हैं। मिक्स्ड डबल दो खिलाड़ियों का ये एक जो है टीम होता है जिसमें एक मेल खिलाड़ी होते हैं और एक फीमेल खिलाड़ी होते हैं। तो आपको जो है इस श्रेणी के जो रनर अप रहे हैं उसे भी जानने की जरूरत है और इसके लिए आपको कहां जाने की जरूरत है, Sarkari Pariksha पे, ठीक है। और इस दो खिलाड़ी ने जो इस यूएस ओपन 2022 में मिक्स्ड डबल्स का जो खिताब जीता है वो इस खिताब को 21 साल में जीतने वाले पहले ऑस्ट्रेलियन ये डुओ यानी कि ये दोनों खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले 21 साल के रिकॉर्ड में कोई ऐसा ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी नहीं रहा है जिसने यूएस ओपन का 2022 का मिक्स्ड डबल्स का खिताब अपने नाम किया हो, ठीक है। बढ़ते हैं आगे और देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि हमारे देश की प्रेसिडेंट ने गुलाम अली जी को राज्यसभा का मेंबर मनोनीत किया है। अब गुलाम अली जी कहां से बिलोंग करते हैं और हमारे देश के प्रेसिडेंट को द्वारा इन्हें कैसे मनोनीत किया गया, इस पर चर्चा करते हैं। तो बेसिकली ये जम्मू और कश्मीर से बिलोंग करते हैं और ये बीजेपी के नेता है और बीजेपी से इनका जो टोटल नाता है वो लास्ट 24 सालों से ये बीजेपी से जुड़े हुए हैं। और जो प्रेसिडेंट के द्वारा इन्हें राज्यसभा के मेंबर के रूप में मनोनीत किया गया है उसके लिए हमारे संविधान में एक आर्टिकल दिया हुआ है, आर्टिकल 80, इसे आप ध्यान में रखिएगा। आर्टिकल 80 के तहत ये बोला गया है कि हमारे देश की जो प्रेसिडेंट है वो राज्यसभा में 12 मेंबर को नियुक्त कर सकती है अलग-अलग फील्ड से।
और इस बार जो आ, हमारे देश के प्रेसिडेंट ने जो हाल ही में राज्यसभा के मेंबर के रूप में नियुक्ति की है, उनका नाम गुलाम अली जी है। ठीक है, और अब क्या हुआ है कि राज्यसभा में जो है एक मेंबर की वैकेंसी खाली हो गई है, यानी कि हर दो साल पे जो है वहां पे एक तिहाई सीट खाली हो जाती है और छह वर्ष के लिए जो है इन्हें टोटल नियुक्त किए जाते हैं। तो क्या हुआ है कि राज्यसभा की एक मेंबर की वैकेंसी खाली हो गई है और उसी मेंबर को फिल करने के लिए, उसी वैकेंसी को फिल करने के लिए गुलाम अली जी को राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि हमारे देश की भारतीय नौसैनिक द्वारा थर्ड स्टेल्थ फ्रिगेट प्रोजेक्ट 17A के तहत लॉन्च कर दिया गया है। अब तीसरी जो युद्धपोत की जो लॉन्चिंग की गई है प्रोजेक्ट 17A के तहत, ये प्रोजेक्ट 17A है क्या और ये तीसरी की लॉन्चिंग हुई है, तो यानी पहली और दूसरी के नाम जानने की आपको जरूरत है। चलिए उस पर चर्चा करते हैं। तो इस जो तीसरी युद्धपोत का जो अभी हाल ही में लॉन्चिंग किया गया है भारतीय नेवी के द्वारा, उसका नाम है तारागिरी। याद रखिएगा, इसका नाम है तारागिरी और इसकी जो लॉन्चिंग की गई है वो महाराष्ट्र के मुंबई में की गई है। और इसकी इस जो युद्धपोत का जो निर्माण किया गया है वो Mazagon dock ship builders limited के द्वारा किया गया है। और इसकी अगर डिजाइनिंग की बात कर ले तो इसे भारतीय नौसेना के जो इन हाउस टीम है और जो इन हाउस ऑर्गेनाइजेशन है ब्यूरो ऑफ नेवल डिजाइन, इनके द्वारा इसका जो है डिजाइनिंग किया गया है। और बेसिकली ये इंडियन नेवी के लिए एक गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स के रूप में इसे जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है। यानी भारतीय नौसेना को इस तरह की जो युद्धपोत शामिल किए जाएंगे, इससे भारतीय नौसेना काफी और जो है स्ट्रांग और सुरक्षित महसूस कर सकते हैं। ठीक है, अब इस प्रोजेक्ट 17A के तहत ये तीसरा स्टील्थ फ्रिगेट है, यानी कि तीसरा युद्धपोत है। तो पहला और दूसरा कौन है और इसकी लॉन्चिंग कब की गई है, इस पे चर्चा कर लेते हैं। तो जो प्रोजेक्ट 17A है, जो भारतीय इंडियन नेवी के द्वारा इसे शुरू किया गया है 2018 में, इसे भी याद रखिएगा कि नेवी, इंडियन नेवी के द्वारा इसे 2018 में शुरू किया गया था। और इस प्रोजेक्ट 17A के तहत यह फैसला लिया गया कि तीन ऐसे युद्धपोतों का निर्माण होगा जो कि एक मिसाइल गाइडेड फ्रिगेट्स होंगे, यानी कि ये हमारे दुश्मनों को तबाह करने के लिए ये शिप काफी होगा और अपने आत्मरक्षा के लिए भी ये शिप डिजाइन किए जाएंगे। तो पहला जो आ, हमारे युद्ध प्रोजेक्ट 17A के तहत जो पहला युद्धपोत शिप है उसका नाम है नीलगिरी। और नीलगिरी का जो लॉन्चिंग किया गया था वो 28 सितंबर 2019 को किया गया था। अभी इस शिप का कमीशन नहीं किया गया है। और दूसरा जो इस प्रोजेक्ट के तहत जो युद्धपोत है उसका नाम है उदयगिरी और इसकी जो लॉन्चिंग की गई थी वो 17 मई 2022 को की गई थी। तो दोस्तों आपको यहाँ पे तीनों तीनों युद्धपोतों के बारे में आपको पता चल गया। पहला नीलगिरी, और दूसरा उदयगिरी और तीसरा तारागिरी। तो आप इस युद्ध पोत यानी कि स्टील्थ फ्रिगेट को याद जरूर रखिएगा। कब कब इसकी लॉन्चिंग की गई है उससे भी याद आप जरूर रखिएगा। अब जो ये प्रोजेक्ट 17A भारतीय नौसेना के द्वारा जो शुरू किया गया है, इसके लिए जो टोटल प्रोजेक्ट की जो वैल्यूएशन आंकी गई है वो 25,700 करोड़ की आंकी गई है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि सिंगापुर के द्वारा वहां की जो सबसे मेरिटोरियस सर्विस मेडल है उससे हमारे भारत देश के फॉर्मर नेवी चीफ को सम्मानित किया गया है। और ये कौन है और ये सम्मान का नाम क्या है और क्यों इन्हें सम्मानित किया गया है, इस पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो हमारे भारत देश के फॉर्मर नेवी चीफ जिनका नाम एडमिरल सुनील लांबा है, इन्हें जो है सिंगापुर के मेरिटोरियस सर्विस मेडल से सम्मानित किया गया है। और इन्होंने जो नेवी चीफ के रूप में अपनी भूमिका निभाई है वो 2016 से 31 मई 2019 तक इन्होंने निभाई है। और सिंगापुर के द्वारा ये जो मेडल दिया गया है सर्विस मेडल, इसका नाम है पिंगाट जासा जेमिलांग, यानी जिसे तेंतरा के रूप में भी वहां के लोकल भाषा यानी तेंतरा के रूप में भी इसे जाना जाता है। और बेसिकली ये जो सम्मान है ये अपने आ, जैसे आ, सर्विस में, आर्मी के सर्विस में जो इनका कंट्रीब्यूशन होता है उस बेस्ट कंट्रीब्यूशन वाले पर्सन को इस सम्मान से सम्मानित किया जाता है। तो जो हमारे देश के फॉर्मर नेवी चीफ है एडमिरल सुनील लांबा जी, इन्होंने सिंगापुर की जो नेवी है और जो भारत की इंडियन नेवी है उन दोनों के बीच में जो रिश्ते हैं उसको मजबूत करने का काम इन्होंने किया है। और इनके इस आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए इन्हें जो है सिंगापुर के प्रेसिडेंट हलीमाह याकूब के द्वारा इस सम्मान से सम्मानित किया गया है। इसे आप याद रखिएगा। और सिंगापुर में इस अवार्ड को शुरू किया गया था 1962 में। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज है कि एक खिलाड़ी है, क्रिकेट खिलाड़ी, जिनका नाम है एरोन फिंच, इन्होंने ओडीआई से रिटायरमेंट की अनाउंसमेंट कर दी है। यानी कि अब ये वनडे इंटरनेशनल मैच नहीं खेलेंगे। कहाँ के खिलाड़ी हैं और इनका वनडे इंटरनेशनल मैच में करियर क्या रहा है, इस पे चर्चा कर लेते हैं। तो ये ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन हैं, इनका नाम है एरोन फिंच, और ये अगर हम देखें लिमिटेड ओवर तो उसके काफी अच्छे खिलाड़ी माने जाते हैं। और इन्होंने अभी हाल ही में वनडे इंटरनेशनल यानी कि एक दिवसीय मैच से इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है। और इनकी जो घोषणा की गई है वो इनके कैरियर का 146th मैच जो कि न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला गया है कैंस में, इस मैच के बाद इनकी घोषणा जो हुई है।
ये इनका आखिरी मैच भी रहा है। और जो वनडे इंटरनेशनल में इनका जो टोटल स्कोर रहा है उस स्कोर पे देख ले, नजर देख ले तो 5401 रन्स इन्होंने वनडे इंटरनेशनल में बनाए हुए हैं, जिसमें 17 सेंचुरी इनके नाम शामिल है। और इन्होंने जो अपने सबसे पहला वनडे इंटरनेशनल मैच खेला था वो श्रीलंका के खिलाफ खेला था और मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में 2013 में इन्होंने खेला था। और जो इन्होंने वनडे इंटरनेशनल में सबसे पहला शतक लगाया था वो इन्होंने स्कॉटलैंड के खिलाफ लगाया था और इनका जो उस समय जो रन था वो टोटल स्कोर था 148 रन। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि फार्मूला वन के खिलाड़ी मैक्स वेस्टैपन ने इटालियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब अपने नाम कर लिया है और इन्होंने ये जो खिताब जीता है किस खिलाड़ी को हरा कर जीता है इस पे थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो मैक्स वेस्टैपन ने ये जो फार्मूला वन का खिताब अपने नाम किया है ये इनका सेकेंड फार्मूला वन का खिताब है और इस खिताब को यानी कि इटालियन ग्रैंड प्रिक्स के खिताब को ये इन्होंने पहली बार जीता है, यानी इटालियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब इनके कैरियर का पहला खिताब है। और दूसरा स्थान जिनको मिला है उनका नाम है चार्ल्स लेक्लेर्क, यानी इनको ये हराकर इस खिताब को जो है पाए हैं। और अगर हम देख लें तो इनके फार्मूला वन के कैरियर में ये इनकी पांचवी जीत है, यानी ये फार्मूला वन जितने भी चैंपियनशिप आयोजन किए जा रहे हैं उसमें लगातार ये जीतते ही आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे 2022 सेलिब्रेट किया गया है। कब किया गया है, इसका थीम क्या है और क्यों किया गया है, इस पे चर्चा कर लेते हैं। तो जो वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे 2022 का जो हमारे पूरे विश्व में मनाया गया है वो 10 सितंबर को मनाया गया है और हर साल 10 सितंबर को ये डे मनाया जाता है। जैसा यहाँ पे आपको इस जो है टर्म से आप समझ में आ रहा होगा कि वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे यानी कि जो सुसाइड के तरफ जो अट्रैक्ट होते हैं, जो लोग सुसाइड करते हैं, उनको बचाने के लिए बेसिकली ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। उनके विचारों को बदलने के लिए, उनको सुसाइड से प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए ये दिन जो है सेलिब्रेट किया जाता है। और इसे सबसे पहले जो है international association for suicide prevention WHO के समर्थ में शुरू किया गया था और इसे सबसे पहले जो शुरू किया गया था वो 10 सितंबर 2003 में शुरू किया गया था। और ये डिसीजन लिया गया था कि हर साल 10 सितंबर को पूरे विश्व में लोगों को जागरूक करने के लिए सुसाइड के प्रति कि इससे कितने भयंकर नुकसान होते हैं आपके और आपके परिवार को, इस जो है विचार को बदलने की जरूरत है। इस ऐसे जो है तथ्य के साथ हर साल 10 सितंबर को world suicide prevention day celebrate किया जाता है। और इस बार का जो थीम है वो है क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन।
लेकिन ये त्रिवार्षिक यानी कि ट्राइनियल थीम है, यानी कि 2021 में ये फैसला लिया गया कि तीन अगले तीन वर्षों तक जो इस वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे की जो थीम होगी वो क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन ही होगी। और ये इसका दूसरा साल है, यानी कि अगला साल 2023 का भी जो थीम होने वाला है वो यही होने वाला है, क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन इस डे का। तो इसे भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि एक एयरलाइंस कंपनी है जिसका नाम है स्पाइस जेट। इन्होंने अपने नए सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में आशीष कुमार जी को नियुक्त किया है। और ये कौन है, इनका क्या-क्या भूमिका रहा है और इनके पास कितने ओवरऑल एक्सपीरियंस है, इस पे चर्चा करेंगे। तो आशीष कुमार जी की जो अलग-अलग इंडस्ट्रीज में इनके जो ओवरऑल एक्सपीरियंसेस रहे हैं वो 26 साल के रहे हैं। और इनका जो स्पाइस जेट से नाता जुड़ा है वो 2019 में इनका स्पाइस जेट से नाता जुड़ा है। और 2019 से पहले यानी कि 2014 से 2018 तक ये इंटरग्लोब होटल्स के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में 5 सालों तक ये कार्य कर रहे थे और उसके बाद ये स्पाइस जेट से जुड़ गए हैं। इन्होंने बहुत हिंदुस्तान के बहुत बड़े-बड़े कंपनी जैसे कि रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर और हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ भी इन्होंने कार्य किया हुआ है। और अभी जो है ये स्पाइस जेट के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में नियुक्त किए गए हैं। और अगर हम स्पाइस जेट के अभी सीईओ के बात करें तो उनका नाम है अजय सिंह और इसकी हेडक्वार्टर दिल्ली एनसीआर की गुरुग्राम में सिचुएटेड है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि यूनाइटेड नेशन की जो ह्यूमन राइट्स कमेटी है उसके अगले कमिश्नर के रूप में एक व्यक्ति की नियुक्ति की गई है और उनका नाम क्या है, इन्होंने किसकी जगह ली है, इस पर चर्चा करते हैं। तो इनका नाम है वोल्कर तुर्क और ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं और ये यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन राइट कमेटी के आठवें कमिश्नर बने हैं। यानी कि ये जो कमेटी है बेसिकली पूरे विश्व के लोगों के ह्यूमन राइट्स पे काम करती है और इस कमेटी के ये नए जो है कमिश्नर के रूप में नियुक्त किए गए हैं। इनकी जो अपॉइंटमेंट की गई है वो यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल जिनका नाम एंटोनियो गुटेरस है, इनके द्वारा इनकी नियुक्ति की गई है। और ये जिनकी जगह लेंगे उनका नाम है मिशेल बैचलेट और ये चिली की रहने वाली हैं और ये इनकी जगह लेंगे। और अगर हम यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स कमेटी की बात करें तो इसकी जो फाउंडेशन की गई है वो दिसंबर 1993 में की गई है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला न्यूज। अगला न्यूज ये है कि एक खिलाड़ी है जिनका नाम है बारबोरा स्पोताकोवा। इन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। अब जैसा कि आपको यहाँ पे फिगर में दिख रहा है कि ये खिलाड़ी जो है ये जैवलिन थ्रो की खिलाड़ी है, लेकिन किस देश के खिलाड़ी है और इनके क्या-क्या रिकॉर्ड रहे हैं इस पे थोड़ी चर्चा करते हैं। तो ये चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी है, जैवलिन थ्रो की महिला खिलाड़ी है और इनका नाम है बारबोरा स्पोताकोवा। नाम याद रखिएगा, क्यों बोल रहा हूं इसे भी आप सुनिए, क्योंकि ये दो बार की ओलंपिक चैंपियन और वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर जैवलिन में रह चुकी है। इन्होंने 2008 और 2012 के ओलंपिक में अपने देश को इन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया है जैवलिन थ्रो में, और 2016 में जो ओलंपिक का आयोजन किया गया था उसमें इन्होंने अपने देश को ब्रोंज मेडल दिलाया है। अब और इनके अगर रिकॉर्ड की बात करें तो अगर हम हिस्ट्री में देखें तो ये हिस्ट्री की पहली ऐसी महिला है जिन्होंने ओलंपिक्स के तीन मेडल अपने नाम किए हुए हैं। इससे पहले जैवलिन थ्रो में किसी भी महिला खिलाड़ी के द्वारा तीन ओलंपिक मेडल नहीं जीते गए हैं। और इनके और परफॉर्मेंस की बात करें तो वर्ल्ड चैंपियनशिप 2007, 2011 और 2017 इन तीनों चैंपियनशिप में इन्होंने अपने देश को गोल्ड मेडल दिलाया है। और 2009 के जो चैंपियनशिप हुए थे उसमें इन्होंने सिल्वर मेडल दिलाया है। और सबसे बड़ा रिकॉर्ड जिस पे अब मैं चर्चा करने वाला हूं, इनका जो सबसे बड़ा रिकॉर्ड है कि अभी तक जैवलिन थ्रो में किसी भी महिला के द्वारा इन्होंने जितना बेस्ट थ्रो किया है उतना नहीं फेंका गया है। और इनका जो बेस्ट थ्रो रहा है यानी कि वो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड रहा है वो है 72.28 मीटर्स, और इनके द्वारा ही ये थ्रो फेंका गया है और ये थ्रो आज भी इनके नाम जो है रिकॉर्ड है। यानी कि किसी भी भारतीय या अन्य देशों के महिला जैवलिन के प्लेयर के द्वारा इतने सर्वश्रेष्ठ थ्रो नहीं फेंके गए हैं। तो दोस्तों ये है हमारे आज के कुछ current affairs जिस पर मैंने चर्चा किया, जो आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो दिन में बहुत सारे घटना होते हैं, जैसा कि आपको पता है, आप चाहे तो न्यूज भी देख सकते हो या अखबार भी पढ़ सकते हो, लेकिन वहां आपको समय व्यर्थ होंगे। तो उस समय को बचाने के लिए हम कुछ ऐसे current affairs यहाँ फिल्टर्ड करके आपके लिए लाते हैं जो आपके एग्जाम में काफी ज्यादा रिलीवेंट और काफी ज्यादा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपको कभी भी न्यूज पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, या आपको टीवी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी current affairs के लिए अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। आप सीधा डायरेक्ट Sarkari Pariksha के यूट्यूब चैनल पे आइए और हर रोज हम आपके साथ daily current affairs पर चर्चा करते हैं। आप उस daily current affairs की वीडियो देखें और आप अपने एग्जाम में current affairs में अच्छा मार्क्स जरूर गेन कर पाएंगे। अब इस सारे current affairs से जुड़े कुछ हम ऐसे एमसीक्यूज पे डिस्कशन करते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ जो आपको कुछ एमसीक्यूज दिख रहे हैं, लेकिन इससे जुड़ी और भी एमसीक्यूज प्रतिदिन की एमसीक्यूज यानी कि डेली क्विज आप Sarkari Pariksha के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके लगा सकते हैं। आप Sarkari Pariksha के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं और वहां पे डेली क्विज का सेक्शन है, आप डेली क्विज पे क्लिक करें, वहां पे आपको प्रतिदिन के क्विज आपको मिल जाएंगे और आपके जैसे एग्जाम में current affairs का सवाल पूछे जाते हैं, जैसे एमसीक्यू जैसा कि मैंने यहाँ पे एक फॉर्मेट रखा है, वैसे ही आपको यहाँ डेली क्विज में current affairs के सवाल पूछे जाते हैं। आप वहाँ उसको एक लिमिट समय में लगाएं और अगर आपका जवाब गलत होता है तो हमने वहां पे सारे डिटेल इंफॉर्मेशन उससे जुड़े अवेलेबल करा दिए हैं, ताकि आपको कहीं और उसको ढूंढने की जरूरत नहीं है, आप वहीं पे उससे जुड़े न्यूज को पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम इस एमसीक्यू पे थोड़ा ध्यान देते हैं और इस पे चर्चा कर लेते हैं। हमारा पहला सवाल है, प्रोजेक्ट 17A के तहत हाल ही में लॉन्च किए गए तीसरे युद्धपोत का नाम क्या है? और अभी मैंने इस पर चर्चा किया है, इसका नाम है तारागिरी। और पहले युद्धपोत का नाम क्या है? नीलगिरी। और दूसरे युद्धपोत का नाम है जो है उदयगिरी, और तीसरा है तारागिरी। इसे याद रखिएगा। अगला सवाल है, सिंगापुर के प्रतिष्ठित सैन्य पुरस्कार पिंगट जसा जेमलिंग, जिसे तंतेरा वहां के लोकल भाषा में बोला जाता है, से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हमारे देश के former navy chief admiral Sunil Lanba ji को सम्मानित किया गया है। ठीक है, अगला है कि मानव अधिकारों के लिए संयुक्त राष्ट्र के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मानव अधिकारों के संयुक्त राष्ट्र के अगले उच्चायुक्त के रूप में जो नियुक्ति की गई है वो वोल्कर तुर्क की नियुक्ति की गई है। और ये कहाँ के हैं? तो ये ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारे आज के कुछ इंपॉर्टेंट current affairs जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड अपने रिलेटिव के साथ शेयर करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा है। और सबसे जरूरी बात जो मैंने शुरू में ही कहा था कि आपको सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि अगली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।